गुल्मारी बश्चों चलिए आप अपनी मैक्स की बूप निकाल लीजिए ठीक है और इसमें निकाल लीजिए पेज नमबर 10 ठीक ओके 66 औ 67 मैंने आपको करवा गिया था ओके पेज नमबर 10 पर 68 मैंने आपको समझा लाथा कि आपको एपाई ट्राय कीजिए ठीक है थोड़ा सा समझाय था कि क्या चाहिए रहा है वो मैं आपको कुछ से करवा रहा है ठीक है तो फोशन था मोई है 129 कुकिज की मोई के पास 129 कुकिज है नमन के पास 140 कुकिज और नमन के पास कजिए 149 और नमन हाच कुकिज 140 अब कुछा लेट हैं पुछाई कि नमंके पास Dr. Mowid गुटन के पास Prabodore मोहित के पास किछी है, 129 नमन के पास है, 140 तो नमन के पास कितनी जाद होगी, 11 जाद होगी मोहित से, तो यह हमारा कोशन है, इस तरीकी से आप इसको इसी तरीकी से लिख लेंगे, अपनी लोड़ में, दिएक है, मोहित है, कोशन पास कितनी है, नमन हाज कोशन है, नमन के पास कितनी है, उसमें कितने 105 जाद है, डूलर मिच केले है, उसमें कितने 105 जाद है, वाँचु सुमा ने उसने 110 रूलर्स और उस रूलर में रख़तेगें रूलर्स कितने रूलर्स में? रूलर्स इन रूलर नवाँ गिए 105 सुमा पेस् रूलर्स इन रूलर्स 110 है ठीक है चोलिए आपको प्लियर हो रहा होगा Question number 70 There are 134 children at Ramaj birthday party Ramaj birthday party थी चीक है? उसमें कितने बच्चे थे? Total number of children at Ramaj birthday party 134 Ramaj mother prepared 150 आइसे Ramaj की बदने बच्चों के लिए कितने आइसे नहीं? 150 और बच्चे कितने आए? 134 तो अब इसमें ये पूछाएं कि हरे बच्चे ने एक आइसे इसे menة कि रिच्चों काई है तो कितने आइसे पूछाएं को? So total number of children at Ramaj birthday party 134 Total number of ice worth इसमें क्या में number वोगा है? तुटन समें आइसे नहीं 151 तो हरे बच्चे ने एक आइस्ची काई है तो तो पिदने आइस्की बजिते हैं टौटल लबौर आइस्की जोनाए हम 150 आइस्की में से 104 बच्चे तो खा चुकी ए 104 आइस्की में खानी जा चुकी है तो कितने बच्ची एकशो पच्ची से जोवा कि 34 को बटाएंगे तो कि था है बच्चो शेपो तो बटाईए कि आपको यहां पर ही करना है आपको रखेंगे करना होगा मैं आपको समझाटी में करना हूँ तो आप अपनी नोट बुक में अच्छे से सुन्दर-सुन्दर इसको कीजिएगा सब्सक्राइब आपकर बाकया बढ़ने करेंगे और आपकी लोट बॉक्स बहाइजाएए कि चर्ण करने के लिए तो एक्टम साफ साफ काम करना है धन्दा धन्दा काम नीजिए तो खाभी चेक नहीं की जाएगे तो अच्छे से फूरा काम बना जोएए और साफ साफ काम बन